अस्टेलिया के खिलाब 14 टीटोइंटी स्रीस में आया आसिव अली का तुपान मिचल स्टार का गेन पर एक कोवर के अंदर जोर दिया है छे गेंद में छे छक्का तोर दिया है विराथ सिंका रेकोर्ट किया है कुछ ख़वर की जानकारी बदेंगे पूरा ख़वर आपको इ अश्टेलिया पापिस्तान के पर पाकिस्तान का कप्तान बाबर आजम पहले तॉच जीद के यहां पर बलवाजी करने का निन्ना जिए और बलवाजी करने के पहले जोरी आया फ़कर जमा और अब्दुल्ला सपीक जापर फगर्जम अपना पारी पर 15 गेंड की सामना करते हुए जड़ दिया 91 रन की पारी साथी अब्दुल्ला सपीक भी यह पर कुछ खात रन नहीं बना पाया अदो रान बना के चलता बना साथी यह पर तीन नमर में आया 22 रन पर 12 रन का उगदान देखे 22 रन भी आउट होके पर बना लोट गया इसके बाद आया महमत रिजवान महमत रिजवान से सभी फैंस एक बहुती अच्छा पारी का उमीद किया था लेकिन महमत रिजवान भी वह छे रन बना के चलता बना लेकिन दोस्तों एस चौथा गेन की सामना करते है जूड दियसतक उसके बाद या पर धौदारी पारी चौका चौका का बारिस करते है चालीश गेन दो में जूडिया 140 रन की सांदर पारी जिसके अंदर 16 चोगे 10 चोगे सामिल है जिसके बाद यापर 14 तीटोईंटीए सिर्स में यापर पाकिस्तान ने स्कोर बनाए 230 इसको बाद आश्लिया टीम का सलमी ओपिनर बलवास देविड वानर टेविशेड बैदन पर आया यापर डेविड वानर ने यह पर एचे रन पर आउट हो गया यह पर सैंसा फिदी का गेन पर लेकिन टेविशेड ने आपर नावाच रहकी चालिस गेंदों की सामना करतु है एकनवे रान की एक सांदर पारी खेला लेकिन मौमत अमीर का गेन पर टेविशेड भी आउट हो गया यहापर आश्लिया टीम के तरब से मिचल मक्स ने भी 23 पारी खेला 10 रान को उगदान दिया है साथी गेल गलेन मक्स वेल भी 20 रान का पा पारी खेला था लेकिन 110 रान पार यहाँ पर आल आउट हो गया था और प्रसपी Campbell यहाँ अर बुरा तरिके से हार गया यहां पर is forehead । साब फिदी ने दो इकट चटकाया है नसिम सान ने दो इकट लिया है साथी उस्मा नामिन ने अपना खाते पर एक उकट लिया है बैतिरें तरिकेजे पाकिस्तार ने जीत हासिल किया चौता तीडो इंडिया सिर्स में